दोनों महिंद्रा, दोनों SUV, दोनों 7-seater, दोनों में दो-दो engine options, इन दोनों SUV में क्या कुछ common नहीं है, लेकिन सच बात तो यह है कि यह completely अलग है, अब Scorpio पहले से थोड़ी और premium हो गई है, यानि थोड़ी और महेंगी भी हो गई है, और प्राइस आ चुका है इसके, यानि XU 7OO के territory में, तो आपके लिए कौन सी SUV सही है, आईए समझते हैं, आप देख रहे का, देखो, my name is Arun, let's get started. अब Scorpio तो Scorpio होती है, अगर आप भी ऐसा ही सोचते हैं, तो ने Scorpio N का डिजाइन आपको काफी पसंद आएगा, यह पहले से और बड़ी हो गई है, और उतनी ही imposing लगती है, Scorpio जहां थोड़ी माचो और टफ लगती है, वहीं XUV 7OO, sleek और modern. XUV 7W के smooth lines, flush fitting door handles और stylish 18-inch के alloy wheels इसे एक premium अप market look देते हैं, वहीं Scorpio N प्रॉपर पहलवान लगती है, अपने muscular wheel arches, body cladding और बड़े bonnet के साथ, दोनों SUV में LED headlamps, LED tail lamps और roof rails जैसे elements common है, और देखा जाए तो दोनों ही अपने पुराने generations को एक कदम आगे ले जाते हैं, दोनों में से अप कौन सी चुनेंगे, let me know in the comments. महिंद्रा गाडियों के generation से focus लाते हैं आपके family के generation पर, अगर आपके घर के elders इन SUVs को regularly use करेंगे, तब आप XUV को prefer कीजिए, Scorpio में चड़ कर बैठना पड़ता है, जो सब के लिए आसान नहीं है. लेकिन जब आप यहाँ Scorpio में बैठ जाते हैं, वो road के राजा वाली feeling immediately आ जाती है. लेकिन जो seating position है, वो ऊची है, visibility शानदार है, यहाँ से bonnet का edge आपको दिखाई देगा, जो power driver seat है, उसमें range अच्छी खासी है, लेकिन एक शिकायत है, जो steering wheel है, उसमें सिर्फ tilt adjust दिया गया है, telescopic adjust मौजूद नहीं है, तो आपको ऐसा लग सकता है, कि आपके ideal seat position पर steering low है, लेकिन बात करूँ seats के बारे में, तो bolstering काफी prominent है, जो cushioning है वो ज्यादा soft नहीं है, तो यह आपको पकड़ के रखती है, उन long drives पर आपको यहाँ थकान महसूस नहीं होगी, थकान तो आपको यहाँ भी महसूस नहीं होगी, XV7W के भी front seats जो है, वो काफी comfortable है, एक important बा seat पर आप थोड़ा और naturally comfortable feel करेंगे, जो dashboard है, उसकी height comparatively Scorpio से कम है, seat में अच्छा-खासा range है, और जो steering है, उसमें tilt के साथ आपको telescopic adjust भी मिल जाता है, तो XUE 7W में driving position धूणना थोड़ा और आसान है, storage spaces के मामले में भी XUE थोड़ी भैतर है, door pockets तो दोनों गाड़ियों की ही छोटी है, पर usability में XUE भैतर है, center console में 2 cup holders और wireless charging tray दोनों SUVs में available है, Scorpio के rear door pockets कुछ खास useful नहीं लगते, यहाँ XUE बेटर है और आप इसे on the move और easily use कर पाएंगे, लेकिन Scorpio N के पास एक advantage है, यह जो seat back है, उसकी cushioning बहतर है, bolsters थोड़े और pronounce है, तो यह seats भी आपको front seats की तरफ पकड़ के रखते हैं, इसके अलावा, यहाँ पर आपके पास rear AC vents के लिए fan speed controller है, जो आपको XUV7W में नहीं मिलेगा, rear AC vents, एक type C charger, seat back pocket के अंदर एक phone holder, central armrest with 2 cup holders, आपको Scorpio N के top model में देखने मिलेगा, rear AC vents, type C USB charger, phone holder, central armrest with cup holders, यह सभी features XUV7W में भी available है, XUV7W Scorpio N से कहीं भैतर है, तो वो है space के मामले में, जिसके आप देख सकते हैं, यहाँ पर near room हलका सा भैतर है, और अगर तीन लोगों को यहाँ पर बिठाना आपके लिए important है, तो XUV7W उसके लिए एक भैतर option है, जो seat back है, वो थोड़ी और flat है, और जो door pads है, वो भी comparatively पतले हैं, तो आप side के तरफ होके बैठ सकते हैं, और अगर आप इस गाड़ी को as a chauffeur driven vehicle यूज़ करना चाहते हैं, आप इस seat पर बैठेंगे, तो यहाँ पर front seat में एक lever दिया गया है, जिसकी मदद से आप उस seat को move भी कर सकते हैं, SUV 7W में और एक benefit है और वो है sense of space का और इसके दो main reasons है, सबसे पहला यह light interior color जिसके वज़े से एक cabin खुला खुला लगता है, थोड़ा और बड़ा लगता है, दूसरा reason है यह बड़ा panoramic sunroof, अब एक शिकायत महिंद्रा से है, दोनों ही SUVs के second row में slide का function नहीं दिया गया है, यह function available होता, तो third row में अब थोड़ी और जगा बना पाते हैं, देखें, दोनों SUVs के second row में one-touch tumble का function मिलता है, but only on the co-driver's side, लेकिन third row की बात करें, तो हम preference देंगे XUV7OO के third row को, और उसके दो reasons है, सबसे पहली बात, इसके third row में बैटना और उतरना थोड़ा और आसान है, दूसरी बात, dedicated AC vents मिलते हैं, with a fan speed controller, जो surprisingly Scorpio में missing है, दोनों ही SUVs की third row almost floor पर है, तो आपको knees up position में बैटना पड़ता है, सपेस की बात करें, तो यहां भी XUV marginally बहतर perform करती है, लेकिन long trips करने हो, तो यहां बच्चे ही comfortable होंगे, अब बात करते हैं features की, जहां काफी कुछ common है, keyless entry, push button start stop, dual zone climate control, steering mounted audio controls, और cruise control जैसे features दोनों SUVs में available है, features के मामले में भी, XUV 7W Scorpio N से एक कदम आगे है, अब दोनों में power driver seat तो है, लेकिन XUV 7W में आपको तीन memory function मिलते है, for the driver seat, दोनों में sunroof available है, लेकिन XUV 7W का sunroof panoramic है, similarly, अगर आप instrument cluster देखे, तो यहां पर एक बड़ा 10.25 इंच display दिया गया है, Scorpio N में part analog, part digital cluster दिया गया है, जो XUV 7W के base variant में available है, यहां पर एक 10.25 इंच का touchscreen मिलता है, और Scorpio N में 8 इंच का, वो touchscreen आपको XUV 7W के base MX variant में देखने मिलेगा, दोनों touchscreen easy to use है, response भी acceptable है, लेकिन camera quality से मुझे शिकायत है, that definitely could have been better, और कुछ ऐसे features है, जो दोनों SUVs में missing लगते हैं, for example, auto dimming IRVM और ventilated front seats. XUV के पास और एक advantage है safety में, हाँ काफी common features है, पर महिंद्रा XUV 7W में ADAS functionality प्रोवाइड करती है, इसमें adaptive cruise control, lane key persist और auto emergency braking जैसे features शामिल है, जो आपको Scorpio में नहीं मिलते. अब बात करते हैं boot space के बारे में, XUV की tailgate उपर की तरफ open होती है, और Scorpio N की side के तरफ. थर्ड रो यूज में हो, तो दोनों में boot space ना के बराबर है, पर यहाँ XUV थोड़ी बैतर है, अगर आप seats fold कर दे, तो धेर सारी जगा मिल जाती है, पर Scorpio N में एक slope सा बन जाता है, तो आपको luggage adjust करना पड़ेगा, XUV का floor flat है, जिससे ज्यादा सामान ले जाने में आसानी होगी, लेकिन इतनी आसानी आपको drive train option चुनते वक नहीं होगी, है ही इतने सारे options? दोनों SUEs में आपको दो एंजिन options मिलते हैं, 2.0 टर्बो चार्ज पेट्रोल और 2.2 लीटर डीजल, दोनों के साथ 6-speed manual और 6-speed automatic का option है, टॉप-end वेरियंस डीजल में, अल-वील ड्राइफ का option, XUV 7OO के साथ मिलता है, वहीं Scorpio N के select variants में, proper 4x4 का option दिया गया है, एक critical difference ये है, कि non-all-wheel drive version में, XUV एक front-wheel drive गाड़ी है, और Scorpio N एक rear-wheel drive गाड़ी, अब petrol, diesel, manual, automatic, all-wheel drive, 4x4, front-wheel drive, rear-wheel drive, ये सभी combinations हम चला चुके हैं, और हम आपको ये कह सकते हैं, चाहे आप XUV 7OO ले या Scorpio N, इसके किसी भी power train में, आपको नहीं power की कमी महसूस होगी, और वो fun element भी आपको दोनों SUVs के साथ मिल जाएगा, लेकिन there is a small difference in the way they ride, difference का reason इनकी बनावट में ही है, Scorpio N एक old school body-on frame SUV है, और SUV एक unibody यानि monocoque, शेहर के अंदर low speeds पर आपको दोनों ही गाडिया comfortable रखेंगे, cabin के अंदर आपको कुछ महसूस नहीं होगा, हाँ, अगर आप अकसर खराब सडकों पर चलाते हैं, मान लीजिए construction sites पर आना जाना होता है, तब Scorpio N एक बहतर option साबित होती है, टायर के sidewalls बड़े है, suspension ट्रैवल थोड़ा ज्यादा है, तो ये खराब रस्तों को और भेतर टैकल कर पाती है, इसका downside सामने आता है high speeds पर, जहां आप cabin के अंदर हलका vertical movement नोटिस करेंगे, especially second और third row में, XUV 7OO में ये comparatively कम महसूस होता है, highway stability बहतर है, XUV घाट वाले रास्तों पर भी थोड़ी और confident लगती है, body roll बहतर controlled है, तो मामला साफ है, अगर usage mostly rough roads पर है, तब Scorpio N को preference दीजिए, अगर usage city और highways तक ही limited है, तब XUV को consider करें, चलिए इस वीडियो को wrap up करते हैं, Scorpio N इस अफ़तार में पहले से और premium है और capable भी, लेकिन एक अच्छी बात ये है कि ये अपने roots को नहीं भूली, इस generation में भी इसका road presence शानदार है, खराब सडकों को मानो ये निगल जाती है, और road trips में ये काफी मज़दार होने वाली है, तो सबसे पहला सवाल ये उठता है, क्या XUV7OO अपने extra price के लिए worth it है या नहीं? Simple answer, yes, ये अपने added features और interior experience में ही अपने added price को justify कर देती है, और XUV7OO एक बहतर family car साबित होती है, देखिए, second row में आपको थोड़ा और space मिलता है, third row में AC vents दिये गए हैं, इसमें बैठना और उतरना थोड़ा और आसान है, ये सारी छोटी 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 चीज़े हैं जो overall experience को better बना देते हैं, और तो और अगर आप XUV7OO को as a 7-seater यूज़ करें, तब आपको यहाँ पर boot space भी थोड़ा ज्यादा ही मिलेगा, तो मामला साफ है, अगर आप अकसर शेहरों में नहीं, लदाक या स्पिती में पाये जाते हैं, आपको एक ऐसी rough and tough SUV चाहिए, जो उन conditions को आराम से जहल पाए, और जरूरत पढ़ने पर 7 लोगों को बिठा पाए, तब आप Scorpio N को consider कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अकसर शेहर में ही चलाते हैं, आप एक फैमली कार धून रहे हैं, और अपने road trips पर भी आप उतने एडवेंचरस नहीं होते, तब XUE 7OO आपके ले एक बहतर चॉइस है, So that's it for this video, इन दोनों में से आप कौन सी महिंद्रा घर ले आएंगे, In fact, कब ले आएंगे, वो भी बता दीजे, अगर आपने दोनों में से कोई भी गाडी बुक की है, आपकी प्रॉमिस दिलिवरी देट क्या है, ले में नो in the comments, कोई questions or queries or doubts or please leave them in the comments, I'll reply to you personally, Don't forget to share this video with your friends or relatives, जो इन दोनों में से कोई भी एक SUV कंसिडर कर रहा हो तो, Don't forget to subscribe to the car, देखो YouTube channel, I'll see you in the next one, Thank you so much for watching, Bye!